नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका आपके favourite channel way to success पर। और आज का वीडियो आपके लिए थोड़ा सा डिफरेंट रहने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में आपके लिए कोई एग्जाम क्रैक करने की स्ट्रेटजी नहीं लेकर आया हूं, ना ही आपके लिए कोई लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट लेकर आया हूं, बल्कि इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं top seven most useful mobile applications for every student. यानी कि इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा उन सात मोबाइल ऐप्स के बारे में जो कि एवरी स्टूडेंट के मोबाइल में जरूर होना चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेंगे। फ्रेंड्स, आप तो जानते हो हमारे चैनल के ऊपर मोस्टली वही लोग हैं जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो ये सात मोबाइल एप्लीकेशंस आपके लिए मोस्ट यूजफुल और मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं। अगर आप इन सात एप्लीकेशंस को डेली रेगुलर बेसिस पर यूज करते हो तो ये आपका intellectual level, I Q level बहुत ही ज्यादा इंप्रूव कर देगी। और फ्रेंड्स, जो आपका ड्रीम गोल होगा, चाहे वो किसी एग्जाम को क्रैक करना हो या फिर एक रेप्यूटेड गवर्नमेंट जॉब लेना हो, उसे अचीव करने में ये सात एप्लीकेशन आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करने वाली है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल रहने वाला है, इसलिए आप वीडियो को पूरे ध्यान से और आखिर तक जरूर देखिए। आज आपको कुछ डिफरेंट सीखने को मिलने वाला है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको टोटल सात मोबाइल ऐप्स के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसमें से काफी सारी मोबाइल एप्लीकेशन में काफी समय से इस्तेमाल करते आ रहा हूं, जिसके बाद मेरा एक्सपीरियंस काफी अमेजिंग रहा है। इसी वजह से मैं आपको इन सात मोबाइल एप्लीकेशंस के बारे में बता रहा हूं। आगे इस वीडियो में आपको मेरी सबसे फेवरेट एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। तो चलिए फाइनली वन बाय वन एक एक मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में डिटेल से बात करते हैं कि उससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाला है और आप इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं एक राइट वे में। तो सबसे पहले आती है हमारी एप्लीकेशन नंबर फर्स्ट, जो कि है विकीपीडिया। आप काफी सारे लोग जानते होंगे विकीपीडिया के बारे में। अगर आपको कुछ भी डिटेल में सर्च करना होता है, उसके बारे में डिटेल से पढ़ना होता है, तो आप पहले अपना इंटरनेट ब्राउजर ओपन करते हो, उसके बाद आप सर्च करते हो तो आपको विकीपीडिया एक सजेशन देता है, उसके बारे में आप पढ़ सकते हो। लेकिन काफी सारे लोगों को ये नहीं पता हो कि विकीपीडिया की एक पर्टिकुलर मोबाइल एप्लीकेशन भी है, जिसकी प्ले स्टोर के ऊपर काफी अच्छी रेटिंग है और डाउनलोड्स भी आप काफी ज्यादा देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन के काफी ज्यादा बेनिफिट है। सबसे पहला तो यही है कि आपका काफी ज्यादा टाइम बचाएगा। और अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो मैं अच्छे तरीके से समझ सकता हूं कि आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक के बारे में डिटेल से जानना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, आप केवल एक क्लिक में इस एप्लीकेशन को ओपन करके इसके अंदर कुछ भी सर्च करके उसके बारे में डिटेल से पढ़ सकते हैं। इस एप्लीकेशन के सबसे अच्छी स्पेसिफिकेशन ये है कि जो आपने सर्च करा, जिस बारे में आपने डिटेल से पढ़ा, उसको आप सेव कर सकते हो। बाद में कभी भी आप अपनी सेव लिस्ट खोल के उसके बारे में डिटेल से पढ़ सकते हो। और दूसरी अच्छी चीज है कि जो भी आपने सर्च किया, जो भी आपने डिटेल से टॉपिक पढ़ा, वो आपका हिस्ट्री फोल्डर डिफरेंट तरीके से बना देता है, जिसमें आपको बाद में सभी हिस्ट्री की चीजें देखने को मिल जाती हैं। तो ये एप्लीकेशन आपका काफी टाइम बचा देता है। ये एप्लीकेशन आपके लिए बेस्ट रह सकती है, मुझे भी काफी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन ये लगी। नंबर सिक्स पर आती है डेली हंट ऐप। इस एप्लीकेशन के बारे में शायद आप लोग जानते होंगे, आप में से काफी सारे लोग इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल भी कर रहे होंगे। मोस्ट पॉपुलर एप्लीकेशन मानी जाती है। ये एक न्यूज एप्लीकेशन है, इसके थ्रू आप डेली की लेटेस्ट न्यूज के बारे में डिटेल से जान सकते हो। गूगल प्ले स्टोर के ऊपर इसकी काफी अच्छी रेटिंग है फोर पॉइंट टू की, लगभग हंड्रेड प्लस इसके डाउनलोड्स भी है। काफी अच्छी एप्लीकेशन मानी जाती है। वैसे तो न्यूज की काफी सारी डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन है, लेकिन ये नंबर वन एप्लीकेशन मानी जाती है न्यूज के मामले में। जो लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होंगे उनको तो बाखूबी पता होगा कि आज हर एक एग्जाम में करंट अफेयर्स कितना मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट बना हुआ है। काफी सारे लोग मुझे बार बार कमेंट करके पूछते रहते हैं कि करंट अफेयर्स कहां से पढ़े, इसका सोल्यूशन दीजिए। तो फ्रेंड्स यही एप्लीकेशन है डेली हंट नाम से आपका सोल्यूशन। ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में जरूर होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको अप टू डेट रहना है, डेली करंट इवेंट्स के बारे में आपको जानना है, तो ये एप्लीकेशन आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। इसके अंदर आपको काफी सारी डिफरेंट डिफरेंट न्यूज मिल जाएंगी। जो न्यूज आपकी ट्रेंडिंग में चली हुई है वो आपको एप्लीकेशन खोलते ही मिल जाएंगी। यहाँ पर आप न्यूज के बारे में सर्च करके डिटेल से भी पढ़ सकते हैं। हर मिनट आपको यहाँ पर न्यूज अप टू डेटेड मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स डेली आपको मॉर्निंग में दस मिनट ये एप्लीकेशन को जरूर रिव्यू करना चाहिए कि क्या इंपॉर्टेंट लेटेस्ट आजकल करंट इवेंट्स में चला हुआ है, जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। अब आपको एक या दो घंटे टीवी के सामने बैठकर टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, ना ही आपको लंबा चौड़ा न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा। केवल इस एप्लीकेशन की मदद से आप अप टू डेट रह सकते हो। अच्छा एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर से आपको ये जरूर डाउनलोड करना चाहिए। एप्लीकेशन नंबर फाइव है you dictionary app. Friends मेरे अकॉर्डिंग आज जितने भी स्टूडेंट हैं उनके मोबाइल फोन में एक हिंदी इंग्लिश डिक्शनरी एप्लीकेशन जरूर होना चाहिए, क्योंकि जब आप स्टडी कर रहे होते हैं तो आपके सामने डेफिनेटली हिंदी या फिर इंग्लिश के काफी ऐसे वर्ड आते हैं जिनका आपको नहीं पता होता है और आप उनको इग्नोर कर देते हो, और जो आपने पढ़ा पूरा पैरा या फिर कुछ भी आपने पढ़ा वो आपकी समझ से बाहर हो जाता है, क्योंकि उन वर्ड्स का आपको मतलब ही नहीं पता था। और आए दिन आपके सामने काफी सारे इंग्लिश के कॉम्प्लिकेटेड वर्ड आते रहते हैं, चाहे आप मूवी ही क्यों ना देख रहे हो या फिर आप कोई बुक वगैरह पढ़ रहे हो या फिर आप कोई स्पीच सुन रहे हो, जिनको आप इग्नोर कर देते हो। तो मेरे हिसाब से आपको ऐसे वर्ड बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करने चाहिए, उनके बारे में आपको जानना चाहिए जो कि आपकी वोकेबलरी की पावर बढ़ा देगा और आपका जो इंग्लिश स्पीकिंग की पकड़ है वो आपकी बढ़ा देगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको कोई डिक्शनरी की एप्लीकेशन चाहिए तो आप you dictionary app ही क्यों ना डाउनलोड करें, क्योंकि आज जितनी भी डिक्शनरी की एप्लीकेशन है इंटरनेट के ऊपर सबसे बेस्ट और सबसे trending application U dictionary application ही मानी जाती है मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि इसके अंदर आपको काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, चाहे वो आपका गूगल ट्रांसलेट का हो, इसमें आप पूरा का पूरा सेंटेंस ट्रांसलेट कर सकते हैं हिंदी से इंग्लिश में या फिर इंग्लिश से हिंदी से। केवल आपको बोलना होता है और आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। आपने देखा होगा बहुत ही ऐड और प्रमोशन इस एप्लीकेशन के होते रहते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे हिसाब से आपके लिए ये एप्लीकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर आज तक आपके मोबाइल फोन में कोई डिक्शनरी की एप्लीकेशन नहीं थी तो फटाफट आप एक डिक्शनरी की एप्लीकेशन या फिर you dictionary application को अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड कर लीजिए, आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल और हेल्पफुल रहेगी। एप्लीकेशन नंबर फोर है द हिंदू। ये एप्लीकेशन आपको गूगल प्ले स्टोर के ऊपर द हिंदू नाम से आसानी से मिल जाएगी। ये मोबाइल ऐप स्पेशल उन लोगों के लिए है जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था काफी ज्यादा लोगों की आजकल प्रॉब्लम बनी हुई है जनरल अवेयरनेस के अंदर करंट अफेयर्स, क्योंकि हर एग्जाम में नौ से दस क्वेश्चन करंट अफेयर्स से आते हैं और जिसकी वजह से उनको एग्जाम में काफी नुकसान उठाना पड़ता है, क्योंकि किसी को प्रॉपर नहीं पता कि करंट अफेयर कहां से पढ़े, कब से पढ़े, कैसे तैयारी करें। तो ये मोबाइल एप्लीकेशन आपकी इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए है। फ्रेंड्स जहां तक मैंने डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को एनालाइज किया है उसके अंदर जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मोस्टली the Hindu newspaper के अंदर से ही कवर किए जाती है। अगर आप the Hindi newspaper को डेली अच्छे से कवर कर लेते हो तो आपके कभी भी किसी भी एग्जाम में करंट अफेयर का एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। इससे पहले मैंने आपको डेली हंट एप्लीकेशन के बारे में बताया था, वो भी काफी अच्छी एप्लीकेशन है, लेकिन जो द हिंदू है मैं स्पेशल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए ही रिकमेंड करूंगा। इस एप्लीकेशन का केवल एक ही नेगेटिव पॉइंट है कि ये केवल इंग्लिश में ही अवेलेबल है, the Hindu newspaper केवल इंग्लिश वर्जन में ही अवेलेबल होता है। लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा आपको, अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है तब भी आपको इंग्लिश में ही इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि आपको अपनी इंग्लिश भी तो इंप्रूव करनी है। तो इसके साथ साथ आप अपनी इंग्लिश भी अच्छे से इंप्रूव कर सकते हैं। फ्रेंड्स बड़ी ही माइंड ब्लोइंग एप्लीकेशन है ये एप्लीकेशन, आपकी करंट अफेयर वाली प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। बस आपको डेली दस मिनट से पंद्रह मिनट तक इस एप्लीकेशन को देना है। फटाफट पढ़िए क्या क्या आज नई चीज ऐड की गई है और आप अपने सभी डाउट क्लियर कर सकते हैं। फ्रेंड्स नंबर थर्ड पर अब जिस एप्लीकेशन के बारे में आपको बताने वाला हूं ये आपकी नॉलेज को इंप्रूव करने में तो आपकी हेल्प नहीं करेगा, ना ही इसके थ्रू आपको कोई अपडेट मिलने वाला है। ये एप्लीकेशन आपकी ब्रेन पावर को, माइंड पावर को बढ़ाएगा, साथ ही आपका जो I Q level है उसको भी नेक्स्ट लेवल तक इंप्रूव कर देगा। मोस्ट इंपोर्टेंट एप्लीकेशन है। तो इस एप्लीकेशन का नाम है सुडोकू। आप सभी लोगों ने न्यूज़पेपर के अंदर देखा होगा एक पार्ट आता है सुडोकू का, गेम सा बना होता है स्क्वायर में, आपने देखा होगा, काफी लोग इसके बारे में जानते हो और शायद नहीं भी जानते होंगे। फ्रेंड्स ये एक पजल गेम होता है जो कि आपकी ब्रेन पावर को बढ़ाने के लिए होता है। ये आपकी ब्रेन की एक्सरसाइज बहुत ही अच्छे तरीके से कराता है। डेली अगर आप इसे तीस मिनट के अंदर सोल्व करते हो या फिर एक घंटा इसे देते हो डेली, तो आपकी जो ब्रेन पावर है वो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट लेवल तक इंप्रूव हो जाएगी।
फ्रेंड्स देख सकते हैं आप इसके अंदर काफी सारी स्क्वायर्स दिए होते हैं। इस एप्लीकेशन में इसे यूज करने के इंस्ट्रक्शन भी दिए होते हैं। फिर भी मैं आपको बता दूं इसमें आपको क्या करना होता है। काफी सारी आपको डिजिट्स दी होती हैं, एक स्क्वायर के अंदर आपको सेम डिजिट यहाँ पर नहीं इंसर्ट करना होता है, ना ही वो डिजिट जो आपको इंसर्ट करनी है ना ही वो आपकी डायरेक्ट रो में होनी चाहिए, ना ही वो आपकी कॉलम में होनी चाहिए। तो इस तरीके से आपको एक कंप्लीट करना होता है। अगर आप इसे कंप्लीट कर पाए तो आपके लिए काफी अच्छी बात होगी। प्रॉपर टाइम भी यहाँ पर चला होता है, आपको पता चल जाता है कि मैंने ये कंप्लीट सुडोकू कितने टाइम में ये फिल कर दिया है। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। आपने अभी तक तो न्यूज़पेपर के अंदर सोल्व किए होंगे, अब काफी लोग न्यूज़पेपर नहीं लेते, कुछ लोग यहाँ पर जॉब करते हैं या फिर कुछ लोग स्टडी करते हैं, न्यूज़पेपर के अंदर टाइम नहीं दे पाते, तो आप डेली एक या फिर आधा घंटा इसमें भी दे सकते हैं, इसे सोल्व करने में दे सकते हैं। अगर आपको अपनी ब्रेन पावर बढ़ानी है और आप अपने मैथमेटिक्स में ही नहीं, आप अपना I Q level भी इस एप्लीकेशन के थ्रू नेक्स्ट लेवल तक पहुंचा सकते हैं। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, सुडोकू नाम से आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगी। नंबर सेकंड पर आती है मेडिटेशन प्लस ऐप। फ्रेंड्स अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो जाहिर सी बात है आपको बहुत सारी स्टडी करने की जरूरत पड़ती है, जिसके बाद आप फ्रस्ट्रेशन फील करने लगते हो या फिर आप थोड़ा स्ट्रेस और डिप्रेशन फील करने लगते हो। तो हर एक स्टूडेंट के लिए मेडिटेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बल्कि स्टूडेंट के लिए नहीं है, आज हर एक आदमी के लिए मेडिटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं भी मेडिटेट करता हूँ सुबह लगभग आधा घंटा के आसपास, तो आपको जरूर करना चाहिए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए आपके लिए मोस्ट यूजफुल एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसका नाम है मेडिटेशन प्लस, जो कि आपको मेडिटेट करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी डिफरेंट डिफरेंट वे में। तो इसके अंदर आपको काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट मेडिटेशन मेलोडीज मिल जाएंगी, यानी कि म्यूजिक मिल जाएंगी, जिसके थ्रू आप अच्छे से मेडिटेट कर सकते हो दस या पंद्रह मिनट। साथ ही आपको इसमें काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट वे भी मिल जाएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पर क्लिक करने पर एक पॉइंट मिल जाता है जिसके ऊपर आपको फोकस करना होता है, जो कि आपका फोकस पॉइंट माइंड का उसको इंक्रीज कर देगा। साथ ही आपको डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर इमेजेस मिल जाती है जिनको आपको लगातार फोकस करते रहना है। जो भी इसमें इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप एक कैंडल दी हुई है, इसका भी एक बहुत बड़ा लॉजिक है जिसको आपको फोकस करना है। तो काफी सारे वे दिए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट आपको मेडिटेट करने के लिए। फ्रेंड्स फाइनली आती है एप्लीकेशन नंबर फर्स्ट जिसका नाम है कोरा ऐप। फ्रेंड्स ये एक फोरम है जो कि मोस्ट यूजफुल रहेगी अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो। फ्रेंड्स अभी मैंने आपको विकीपीडिया एप्लीकेशन के बारे में बताया था जो कि थोड़ा सा इसी के सिमिलर है, लेकिन कुछ चीजों में ये एप्लीकेशन काफी ज्यादा बेटर है। इस पर भी आप डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के बारे में काफी अच्छी डिटेल से जानकारी ले सकते हो। जैसे कि आप इसे ओपन करोगे तो अगर आपका कोई भी डाउट है, आप कोई भी क्वेश्चन के बारे में आंसर बिल्कुल डीपली या फिर उसके बारे में ओपिनियन जानना चाहते हैं तो आप उसे वहां पर पोस्ट कर सकते हैं, वहां पर आपको उसके आंसर मिल जाएंगे। अब आंसर्स कहां से मिलेंगे? काफी सारे बड़े बड़े एक्सपर्ट्स हैं, वो आपको प्रॉपर आंसर देते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन के आपको काफी सारे डिफरेंट डिफरेंट आंसर मिल जाएंगे। अब एक चीज इस एप्लीकेशन की ये भी अच्छी है कि यहां पर आप किसी प्रॉपर टॉपिक के बारे में या फिर किसी प्रॉपर डाउट के बारे में डिटेल से जान सकते हो काफी शॉर्ट में।
क्योंकि यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्सपर्ट अपनी राय देते हैं उसके ऊपर, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और जब आप इस एप्लीकेशन के होम पेज पर होते हैं यानी कि ओपन करते हो, तो जो भी आपके ट्रेंडिंग टॉपिक्स चले होते हैं वो आपको शो करता है, उनके आंसर शो करते हैं कि क्या इसका आंसर है और क्या एक्सपर्ट्स की इसके ऊपर यहाँ पर सजेशन है, ओपिनियन है। तो ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। ये एप्लीकेशन मैं काफ़ी समय से इस्तेमाल कर रहा हूँ, जो मेरे डाउट आती है या फिर कॉम्प्लिकेशंस मेरे सामने आती है तो तुरंत इस एप्लीकेशन का मैं इस्तेमाल जरूर करता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आपकी टॉप सेवन एप्लीकेशन थी जो कि एक स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी और मेरे अकॉर्डिंग हर एक स्टूडेंट के मोबाइल में ये सात एप्लीकेशन जरूर होनी चाहिए अगर आपको भी एक इंटेलेक्चुअल पर्सन बनना है। तो फ्रेंड्स सभी एप्लीकेशन आप गूगल प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, नाम देखिए और वहां पर सर्च करिए, आप प्रॉपर डाउनलोड करके इन एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो, वीडियो थोड़ा डिफरेंट लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करना। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना क्योंकि आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल अपडेटेड वीडियो हमेशा लेकर आता रहूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।